Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग HTET का PGT ECONOMICS का जो क्वेश्चन पेपर हमने स्टार्ट किया हुआ था उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जो भी टॉपिक हम यहाँ पर चैनल पर डिस्कस करते हैं उसकी पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाती है। Telegram चैनल का नाम economicsbydd है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स अलग-अलग सेट एग्जाम्स के, केवीएस के नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाइए, आपको हर एक क्वेश्चन पेपर की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। आपका इकोनॉमिक्स का कोई भी एग्ज़ाम हो वो सारे के सारे क्वेश्चन पेपर आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 120। क्वेश्चन में बोला है जो कोरिलेशन कोफिशिएंट होता है आपका वो इंडिपेंडेंट होता है, सहसंबंध गुणांक किस चीज़ से स्वतंत्र होता है। पहले बोला गया है बाय चेंजिंग द ओरिजिन, सिर्फ मूल बिंदु से स्वतंत्र होता है। सेकंड में बोला है by changing the scale only, केवल मापने से वो स्वतंत्र होता है। थर्ड ऑप्शन में बोला है neither the origin nor the scale, कि ना तो स्केल से और ना ही ओरिजिन से स्वतंत्र होता है। या fourth option by changing the origin and scale. जब आप कोरिलेशन कोफिशिएंट पढ़ते हो तो आपने देखा कोरिलेशन कोफिशिएंट की ये करैक्टरिस्टिक्स होती है कि कोरिलेशन कोफिशिएंट जो आपका होता है वो ओरिजिन से भी और स्केल से भी इंडिपेंडेंट होता है। तो यहाँ पर हम बोलेंगे by changing the origin and scale से वो क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है, स्वतंत्र होता है। तो ऑप्शन नंबर 4 आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, what is mean by saturation point. Saturation का मतलब आप हिंदी में देखो तो संतृप्ति, संतृप्ति का अर्थ क्या है। At a point which marginal utility is maximum, कि वो बिंदु जहां पर आपकी सीमांत उपयोगिता अधिकतम है। सेकंड पॉइंट देखिए, the point at which total utility is maximum, जहां पर हमारी कुल उपयोगिता अधिकतम होती है। The point at which marginal utility is maximum, या आपकी जो मार्जिनल यूटिलिटी है वहां पर मिनिमाइज होती है। एंड फोर्थ, जब आपकी टोटल यूटिलिटी सबसे कम होती है। तो आपको पता होना चाहिए संतृप्ति एक ऐसा बिंदु होता है जहां एक उपभोक्ताओं को सबसे ज़्यादा फायदा होता है, सबसे ज़्यादा संतुष्टि मिलती है। तो आप अगर टोटल यूटिलिटी का बनाओगे तो जब एक उपभोक्ता टोटल यूटिलिटी के मैक्सिमम पॉइंट पर होता है तो यही पॉइंट उसका।
क्या होता है, यही पॉइंट उसका सैचुरेशन पॉइंट होता है, या हम कहें सबसे ज़्यादा तृप्ति उसे इसी बिंदु पर मिलती है। तो आप क्या बोलोगे, the point at which total utility is maximum. Option number second यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which characteristics does not occur in monopolistic competition. एकाधिकार प्रतियोगिता होती है जो, उसमें कौन सी विशेषता नहीं होती। फर्स्ट ऑप्शन को ही देखिए, आइडेंटिकल प्रोडक्ट दे रखा है। आइडेंटिकल प्रोडक्ट का मतलब होता है समरूप वस्तुएं। आप लोगों को पता है कि एकाधिकार प्रतियोगिता है तो आपके जो भी प्रोडक्ट होंगे वो सेम नहीं हो सकते, कलर में, साइज में डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, तो इसीलिए ये इसकी विशेषता नहीं है। यही आपसे क्वेश्चन में पूछा है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, आपसे क्वेश्चन में पूछा है आइसोक्वांट कर्व जो होता है आपका, आइसोक्वांट जो कर्व होता है ये, इसकी जो डेफिनेशन है वो क्या है। फर्स्ट ऑप्शन पढ़िए, the quantity of production is constant and factor ratio is variable. ये कह रहे हैं जो उत्पादन की मात्रा है ना, मान लो उत्पादन मान लो हंड्रेड हो रहा है तो उत्पादन तो हो रहा है हंड्रेड ही, लेकिन फैक्टर जो हम अलग-अलग यूज़ करते हैं, मान लो आप कैपिटल यूज़ कर रहे हो, एक आप लेबर यूज़ कर रहे हो, तो ये कह रहा है उत्पादन की मात्रा तो रहेगी स्थिर, लेकिन जो आपके संसाधनों को प्रयोग करने की जो अनुपात है वो चेंज होता रहेगा। फर्स्ट ऑप्शन में ये बोल रहा है। सेकंड ऑप्शन में बोला है both the quantity of production and factor of production are constant. Second option में बोल रहा है उत्पादन करने के, उत्पादन भी आपका स्थिर रहेगा और जो आप लेबर और कैपिटल को यूज कर रहे हो वो रेशियो भी क्या रहता है, स्थिर रहता है। थर्ड ऑप्शन में बोला है कि the quantity of production and factor are variable, उत्पादन की मात्रा भी बदलती रहेगी, ये उत्पादन है आपका, ये भी बदलता रहेगा, और जो लेबर और कैपिटल आप यूज कर रहे हो ये भी चेंज होता रहेगा। फोर्थ ऑप्शन में क्या बोला है, quantity of production is variable, उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन होता रहेगा, वो घटती रहेगी या बढ़ती रहेगी, लेकिन आपका जो फैक्टर का रेशो है, जो आप लेबर और कैपिटल को यूज कर रहे हो, वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो आप लोगों ने आइसोक्वांट की डेफिनेशन पढ़ी है। आइसोक्वांट क्या होता है, सम उत्पाद वक्र वह वक्र होता है जहां पर आपका क्या होता है, उत्पादन इस पूरे आइसोक्वांट पर एक जैसा होता है। मान लो हंड्रेड क्वांटिटी बन रही है तो हंड्रेड ही बनेंगी, लेकिन क्या फ़र्क आता है कि आप लेबर और कैपिटल जो यूज़ कर रहे थे उसके रेशो को अकॉर्डिंग टू नीड्स चेंज कर सकते हैं। आप चाहो तो लेबर ज़्यादा यूज़ कर सकते हो, कैपिटल को कम। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है what is meant by standard person year in measurement of unemployment. बेरोजगारी को मापने का एक स्टैंडर्ड जो तरीका है वो क्या है? तो उसमें क्या बोला जाता है स्टैंडर्ड पर्सन ईयर के अंदर कि एक बंदे को जो है एक साल के अंदर कम से कम कितने दिन, 273 डेज, 273 डेज एम्प्लॉयमेंट मिलना चाहिए और एक दिन में क्या है, 8 घंटे उसे काम मिलना चाहिए। यही हमारा स्टैंडर्ड पर्सन ईयर मेजरमेंट है बेरोजगारी को मापने का। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे बोला है match the following. First elasticity दे रखी है, income elasticity, nature of good. तो पहले आपसे बोला है कि जीरो आपकी इनकम की इलास्टिसिटी है तो कौन सी गुड होगी वो, एंड पॉजिटिव नेगेटिव। तो आप लोगों को पता है कि जीरो जो होती है आपकी इनकम की इलास्टिसिटी कब जीरो होती है, जब आपकी गुड्स क्या होती है, असेंशियल होती हैं, मतलब बहुत ज़्यादा ज़रूरी वस्तुओं में आपकी इनकम इलास्टिसिटी क्या होती है, जीरो होती है। पॉजिटिव क्या होती है, नॉर्मल गुड में, जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे आप उन गुड्स की डिमांड को बढ़ाते हो, तो नॉर्मल गुड में इनकम इलास्टिसिटी कैसी होती है आपकी, पॉजिटिव होती है। अगर हम बात करें नेगेटिव की तो इन्फीरियर गुड्स जो होती हैं आपकी, घटिया वस्तुएं होती हैं, जैसे ही आपकी इनकम बढ़ती है तो आप उनको परचेज नहीं करते। तो यहाँ पर नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी जो होती है आपकी इंफीरियर गुड में होती है। तो देख लेना ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 126। 126 क्वेश्चन में क्या बोला गया है, every economy face three major problem. एक इकोनॉमी में बेसिकली तीन जो मेजर प्रॉब्लम्स हैं उनको फेस किया जाता है, वो कौन सी है, what, how and whom. क्या, कैसे और किसके लिए उत्पादन करने वाला स्टेटमेंट जो है ये किसने दी है। फर्स्ट है हिक्स, मार्शल, सैमुअल्सन, टोबिन। तो ये जो स्टेटमेंट है ये जो है आपकी सैमुअल्सन ने दी है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि who is included in organise sector, जो आपका संगठित क्षेत्र होता है उसमें किसको शामिल किया जाता है।
पहला ऑप्शन है ऑल पब्लिक सेक्टर के जितने भी स्टैब्लिशमेंट होती हैं उनको, कि सार्वजनिक क्षेत्र के जितने भी संस्थान होते हैं उनको। सेकंड है प्राइवेट सेक्टर की स्टैब्लिशमेंट जो कि 10 या 10 से ज़्यादा लोगों को काम दे। या थर्ड ऑप्शन है at least two people working together, अगर दो लोग मिलकर काम करेंगे तो क्या उसको संगठित क्षेत्र में शामिल करेंगे। तो यहाँ पर संगठित क्षेत्र की जो डेफिनेशन है वो ये कहती है कि पब्लिक सेक्टर के जितने भी स्टैब्लिशमेंट हैं वो सब इसके अंदर आएंगे और प्राइवेट सेक्टर के स्टैब्लिशमेंट जो 10 या 10 से ज़्यादा लोगों को काम देते हैं। तो option number first and second आपका यहाँ राइट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 128 में क्या बोला गया है, scale of preference is not related to. जो हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रेफरेंस को बताते हैं कि हमें इस गुड्स की डिमांड चाहिए या नहीं चाहिए। तो स्केल ऑफ प्रेफरेंस का संबंध किससे नहीं है? तो स्केल का सीधा जो संबंध होता है कंज्यूमर का क्या टेस्ट है, क्या उसकी प्रेफरेंस है, इससे होता है। इंडिफरेंस कर्व से भी होता है, क्योंकि इंडिफरेंस कर्व ही वो कर्व होता है जो स्केल ऑफ प्रेफरेंस को शो करता है। कंज्यूमर की जो सेटिस्फेक्शन होती है वो भी ये बताती है कि उसका स्केल ऑफ प्रेफरेंस क्या है। कि मान लो कंज्यूमर सेटिस्फाई है तो पता लग जाएगा कि स्केल ऑफ प्रेफरेंस उसकी सेटिस्फाई है। लेकिन प्राइस ऑफ आइटम ये अलग चीज़ है, इसका संबंध स्केल ऑफ प्रेफरेंस से नहीं है। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 129 जो क्वेश्चन है आपका स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आया है। 129 क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि in a modern cost theory average cost is not U shape but L shape. ये तो बात है ही, मॉडर्न जो कॉस्ट की थ्योरी हम पढ़ते हैं उसमें हम देखते हैं कि हमारा जो एवरेज कॉस्ट कर्व है वो क्या है, वो आपका एल शेप कर्व होता है। ठीक है, तो ये क्या हो गया, बिल्कुल राइट है कि हमारा मॉडर्न जो कॉस्ट कर्व है वो एल शेप होता है average cost curve. Second statement को देखिए, by improving technology efficiency trend to diminishing return can be stop. कि अगर हम अपनी तकनीक में सुधार करें तो काफ़ी हद तक जो घटते जो हमारे प्रतिफल होते हैं ना उनको हम क्या कर सकते हैं, रोक सकते हैं। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट भी जो है बिल्कुल करेक्ट है, फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो इसीलिए आप ऑप्शन नंबर फोर्थ के साथ जाओगे कि बोथ स्टेटमेंट करेक्ट हैं, और जो सेकंड स्टेटमेंट है कि अगर हम टेक्नोलॉजी में इम्प्रूवमेंट करें तो हम क्या कर सकते हैं, जो डिमिनिशिंग रिटर्न्स है उनको कम कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, consider the following statement regarding market price and nominal price. तो यहाँ पर मार्केट प्राइस और नॉर्मल प्राइस को लेकर एक स्टेटमेंट गिवन है। पहले क्या बोला है आपको, market price is related to very short run and normal price is related to long run. Market price वह कीमत होती है जो बाजार में अल्पकाल में पाई जाती है और नॉर्मल प्राइस वो कीमतें, सामान्य कीमतें जो लॉन्ग रन में होती है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट पढ़िए, डिमांड साइड जो होती है हमारी economy, demand side economy play a major role in determining the market price. अल्पकाल में वो कह रहा है कि जो मार्केट प्राइस को डिसाइड करने का मेन काम करती है demand side, and normal price का डिसीजन जो होता है वो सप्लाई से इन्फ्लुएंस होता है। तो इनकी जो सेकंड स्टेटमेंट में बोली गई बातें हैं वो भी क्या है, करेक्ट है। तो आप देखो यहाँ पर आप क्या जो सेकंड स्टेटमेंट में क्या बोला गया है, सेकंड स्टेटमेंट में ये बोला गया है कि डिमांड साइड जो इकोनॉमी है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है मार्केट प्राइस को डिसाइड करने में, और नॉर्मल प्राइस जो है ज़्यादातर जो है इन्फ्लुएंस होता है किससे, नॉर्मल प्राइस आपका इन्फ्लुएंस किससे होता है, सप्लाई साइड से। तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है और जो रीज़न आपको दिया गया है वही उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी बोली गई है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, फूड अवेलेबिलिटी डिपेंड्स ऑन, आपके पास कितना खाद्यान्न है ये किस पे डिपेंड करेगा, ये इस पे डिपेंड करेगा कि आपकी सप्लाई चेन क्या है, आपके पास फूड के कितने रिजर्व्स हैं, आपने कितना फूड विदेशों से इंपोर्ट किया है। तो इन सब चीज़ों को मिलाकर ही आपका पता लगेगा कि आपके देश में कितना फूड अवेलेबल है। तो all the option are right, option number four आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, what is the nature of economics. अब हम लोगों को पता है कि हमारी जो इकोनॉमिक्स है वो क्या है, हमारी इकोनॉमिक्स आर्ट भी है एंड साइंस भी है। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, infrastructure contribute to economic development of a country. जो अगर हम रेलवे, रोड, ट्रांसपोर्ट ये सब चीज़ें बनाते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर होती है ना ये हमारे देश की, तो ये कह रहे हैं कि अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करते हैं तो देश का इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या होता है, होता है, ये सबको पता है। पर इससे क्या होगा, अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओगे इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो होगा, लेकिन इससे क्या होगा साथ साथ। तो पहला ऑप्शन देखिए, फर्स्ट ऑप्शन में बोला है increasing the productivity of factor of production.
ये बात सही है कि उत्पादन करने में आप कोई भी संसाधन लगाओगे, आप कैपिटल लगाओगे, आप लेबर लगाओगे, आप टेक्नोलॉजी लगाओगे, आप कुछ भी लगाओगे, तो उन सभी संसाधनों की प्रोडक्टिविटी तभी बढ़ती है जब आपके देश में इंफ्रास्ट्रक्चर के जो संसाधन हैं काफ़ी अच्छे हों। ठीक है, तो ये ऑप्शन तो राइट हो गया। सेकंड स्टेटमेंट देखिए क्या बोली गई है, providing stability to state and central government. State और सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेबिलिटी मिलेगी इंफ्रास्ट्रक्चर से, ये कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट की स्टेबिलिटी बहुत से फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। आप सिर्फ ये नहीं बोल सकते कि इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो यहाँ स्टेबिलिटी आ जाएगी, तो ये वाली हो गई रॉन्ग स्टेटमेंट। थर्ड देखिए, improving the quality of life and people of a country. एक देश के लोगों का जीवन स्तर सुधरेगा। अब बताओ, अगर रेल किसी देश में आती है, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ बढ़ेंगी, तो वहाँ के लोगों के जीवन स्तर में सुधार आता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट और थर्ड की जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है, in a two sector model between two sector does the flow factor and, मतलब यहाँ पर ये बोला गया है टू सेक्टर मॉडल में कौन कौन से सेक्टर को इंक्लूड किया जाता है। आप लोगों को पता है हाउसिंग सेक्टर होता है हमारा जो अपनी सर्विसेज देता है, प्रोडक्शन सेक्टर प्रोडक्शन बनाने का काम करता है। तो यहाँ पर option first and second right आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, इंग्लिश में ये जो है थोड़ा सा कटा हुआ है, आप हिंदी में पढ़ लीजिए। किसी समय बिंदु पर सरकार का जो ऋण होता है वो एक स्टॉक अवधारणा है, किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम पर, ठीक है। पॉइंट ऑफ टाइम मैं कह दूँ, आज सरकार मान लो 2023 दिसंबर 2023 में सरकार को इतना जो है ऋण जो है दूसरे देश का देना है, तो हमने क्या किया, एक, एक समय के एक निश्चित बिंदु पर हमने क्या करा, गवर्नमेंट के ऋण को नापा है। तो ये एक क्या है, ये एक स्टॉक कॉन्सेप्ट है, ये बिल्कुल राइट है। सेकंड पढ़िए, in a given year budget का घाटा, सिर्फ आप किसी पर्टिकुलर ईयर की बात करें, यहाँ पर मैं कह रही हूँ 2023 बोला, किसी भी एक पर्टिकुलर ईयर में जो बजट का जो घाटा है अगर हम उसको मेज़र कर रहे हैं तो यहाँ पर वो एक फ्लो वेरिएबल है। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ बिल्कुल राइट गिवन है, तो यहाँ पर आप ऑप्शन नंबर सेकंड के साथ जाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है अकॉर्डिंग टू एक्सपेंडिचर जो अप्रोच होती है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट को मेजर करने की, कौन सी जो बात जो है आइटम को हम प्राइवेट फाइनल गुड्स के कंजप्शन में इंक्लूड नहीं करते।
पहला ऑप्शन देखिए, the value of production of food grain which the farmer themself consume. एक फार्मर है, वो क्या करता है, खुद जो है फूड ग्रेन को कंज्यूम करता है। तो एक फार्मर के कंजप्शन को हमेशा उस हम क्या करते हैं, ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट में क्या करते हैं, शामिल करते हैं, या हम ये कहें उसके प्राइवेट कंजप्शन में उसको शामिल करेंगे। किसी की वेजेस, सैलरी को भी हम एक इंडिविजुअल को किसी भी काइंड में मिलती है, वो भी आपकी किस में जाएगी, वो भी आपकी ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट में जाएगी। आपका रेंटल हाउस है, आपने खुद के लिए मकान बनाया रहने के लिए, तो ये भी आपका ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट में जाएगा। लेकिन जो हमारी घरों में जो हमारी जो मदर्स होती हैं, जो हाउस वाइफ्स होती हैं, जो अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए काम करती है, वो कभी भी हम ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट में भी शामिल नहीं करते और प्राइवेट फाइनल कंजप्शन में भी उसको कभी शामिल नहीं किया जाता। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है डिडक्टिव जो मेथड होता है हमारा, हमारी दो अप्रोच होती है ना, एक डिडक्टिव अप्रोच, एक होती है हमारी इंडक्टिव अप्रोच। तो ये कह रही है जो डिडक्टिव अप्रोच होती है ये क्या होती है। डिडक्टिव अप्रोच में हम क्या करते हैं, जर्नल हमारे पास कोई कंक्लूजन होता है, उससे हम क्या करते हैं, पर्टिकुलर पे जाते हैं, या हम ये कह सकते हैं जर्नल से हम स्पेसिफिक की तरफ जब मूव करते हैं तो वो होता है हमारा डिडक्टिव मेथड। इसमें हमें पूरा किसी भी चीज़ को लेकर मेथड्स पहले से गिवन होता है, जैसे मैथ्स के फॉर्मूले आपके पास पहले से गिवन है, आप क्या कर रहे हो उन फॉर्मूले को यूज़ करके कंक्लूजन निकालते हो, तो आपके पास जर्नल पहले से चीज़ है, उससे आप पर्टिकुलर या स्पेसिफिक की तरफ जाते हैं, तो उस मेथड को हम बोलते हैं क्या, उस मेथड को हम बोलते हैं डिडक्टिव मेथड। अगला क्वेश्चन देखिए, what should be in the budget matter. जब हमें शुड बी क्या होना चाहिए तो हम किस में स्टडी करते हैं, पॉजिटिव साइंस होती है वो, नॉर्मेटिव साइंस होती है, आर्ट्स होती है या स्टैट होती है। जब आपसे क्या होना चाहिए, आपसे आपका ओपिनियन पूछा गया है, तो ये होती है आपकी नॉर्मेटिव साइंस। आप अपनी एक आइडिया, एक थॉट को कन्वे करते हैं, तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in a cobweb as a method of study economics. Cobweb का जो मॉडल है उसके अकॉर्डिंग अगर हम इकोनॉमिक्स को जो स्टडी करते हैं तो इकोनॉमिक्स की स्टडी कैसी स्टडी है, तो कोब वेब का मॉडल आपको बताता है कि इकोनॉमिक्स एक तरह से हम इकोनॉमिक्स में एक डायनामिक एनालाइज करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट आपके पास वेरिएबल होते हैं, उनमें चेंजेस होते रहते हैं। तो कोब वेब मेथड है study economics is dynamic analyse. तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है what is the main method of principle of economics. मतलब जो मेन मेथड है, प्रिंसिपल होता है कि सिद्धांत आपके पास पहले से गिवन है, तो ये कह रहे हैं कि इनमें से कौन सा जो मेथड है, मेन मेथड है, अगर आपको प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स, जो इकोनॉमिक्स के सिद्धांत है उनको पढ़ना है, तो हम कोई भी थ्योरी करते हैं तो हमारे पास वो पहले से फिक्स होती है, उसकी मान्यताएं, उसका कंक्लूजन, उसको एक डिज़ाइन किया होता है अच्छे तरीके से। तो वो कौन से मेथड है, एक तरह से हम कह सकते हैं कि वो या तो इंडक्टिव मेथड है और या फिर वो डिडक्टिव मेथड से जितने भी प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स हैं वो आपके डिज़ाइन है। तो यहाँ पर हम ये कहेंगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या है, in the world of scarcity, कि दुर्लभता के इस संसार में choosing one means giving up another, आपको एक को चूज करना पड़ता है, दूसरे को छोड़ना पड़ता है। And the value of any given goods of services, जिसको आप छोड़ते हो उसकी वैल्यू को आप क्या बोलते हो, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हम इसको बोलते हैं। तो हम यहाँ पर, यहाँ पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो चीज़ हम छोड़ते हैं, हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं। मान लो आपको एक जगह दस हज़ार की सैलरी मिल रही है, एक जगह आपको बीस हज़ार की सैलरी मिल रही है, तो आप बीस हज़ार वाली एक्सेप्ट करते हैं और दस हज़ार वाली का त्याग करते हैं। जो आपका ये त्याग होता है यही आपका सेक्रीफाइस होता है, यही आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए जीडीपी डिफ्लेटर का यूज़ कब किया जाता है, आपसे क्वेश्चन में पूछा है। GNP deflator, sorry gross national product में जो डिफ्लेटर होता है उसका यूज़ कब किया जाता है। तो यहाँ पर जो हमारा डिफ्लेटर का काम ही क्या होता है, जो भी हमारा जो जीएनपी में ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट के अंदर जो भी इन्फ्लेशन राइजेस हो रहे हैं, तो इन्फ्लेशन का जो इफेक्ट होता है ना, उसको अगर हमें रिमूव करना है तो हम क्या करते हैं, जीडीपी डिफ्लेटर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा कि रिमूव कर देता है जीडीपी डिफ्लेटर किसके इफेक्ट को, राइजिंग प्राइस फ्रॉम जीएनपी, जो भी कीमतें जीएनपी में बढ़ रही हैं उसके इफेक्ट को क्या हो जाता है, वो रिमूव हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following question is not related to micro economics. इस वाले क्वेश्चन का आपको कैसे आंसर देना है कि माइक्रो इकोनॉमिक्स हमने पढ़ी है तो किस चीज़ की स्टडी हम माइक्रो इकोनॉमिक्स में नहीं करते। पहला देखिए, जो फैक्टर्स, फैक्टर्स के रिटर्न्स की बात और प्रोडक्शन क्या होना चाहिए, इसका आपको अगर डिटर्मिनेशन करना है तो आपने देखा है हम प्रोडक्शन के चैप्टर में सब पढ़ते हैं। अगला देखिए, एक फर्म को कितना उत्पादन करना है, क्या प्राइस रहेगा, ये हम डिफरेंट डिफरेंट मार्केट्स में अच्छे से पढ़ते हैं।
अगला देखिए कि एक firm how will be factor of production allocate, संसाधनों को किस तरह से बंटवारा किया जाएगा, ये आप माइक्रो इकोनॉमिक्स में देखते हैं। लेकिन जो फोर्थ ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फोर्थ को पढ़िए। ऑप्शन नंबर फोर्थ में क्या बोला है, how can full employment be achieve. Full employment, आप जब रोजगार, फुल एम्प्लॉयमेंट को कैसे अचीव करते हो, ये आप मैक्रो इकोनॉमिक्स में स्टडी करते हो, ना कि माइक्रो इकोनॉमिक्स में। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, what does the second stage of production function consider the best stage. यहाँ पर ये बोला है जो प्रोडक्शन की जो तीन स्टेज होती है ना, first stage, second stage and third stage. तो यहाँ पर ये बोला है कि जो सेकंड स्टेज है उसको ही सबसे ज़्यादा बेस्ट क्यों माना जाता है। पहला ऑप्शन है marginal product of variable factor increase करता है सेकंड स्टेज में। तो अगर आप इसके नीचे, आप यहाँ पर इसको ऐसे बनाओ टोटल प्रोडक्ट, अगर आप इसके नीचे यहाँ पर क्या बनाते हो, मार्जिनल प्रोडक्ट बनाते हो, तो आप देखोगे कि मार्जिनल प्रोडक्ट जो है ना आपका पहले ही क्या करने लग जाता है, सेकंड स्टेज में आने से पहले ही गिरना शुरू कर देता है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो हो गया आपका रॉन्ग। अगला देखिए, total product increasing at increasing rate. क्या सेकंड स्टेज, जो ये आपकी सेकंड स्टेज है, इसमें आपका टोटल प्रोडक्ट इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है? नहीं। सेकंड स्टेज ऑफ प्रोडक्शन में आपका टोटल प्रोडक्ट बढ़ तो रहा होता है, लेकिन जो उसकी रेट होती है ना वो क्या होती है, डिक्रीजिंग होती है। तो ये ऑप्शन भी आपका रॉन्ग हो गया। थर्ड देखिए, to take advantage of increasing efficiency of fix factor. ये हम कह सकते हैं कि हमारे उत्पादन करने के संसाधनों में हमारे पास कुछ संसाधन स्थिर होते हैं और एक परावर्तनशील साधन होता है। तो ये स्टेज एक ऐसी स्टेज होती है ना, सेकंड स्टेज, कि हमारे पास जो भी फिक्स फैक्टर है उसका हम सही से यूज़ कर पाते हैं। तो ये बात आप बोल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसीलिए आपका राइट आंसर हो जाता है। इस तरह के क्वेश्चन अगर आ जाएं तो आप डायग्राम से इनको सोल्व करें तो आपका कभी मिस्टेक नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the increase in total revenue by selling one more unit of product. अगर आप उत्पादन की एक अतिरिक्त इकाई को बेचते हैं और आपको जो मिलता है, मान लो मैंने दस क्वांटिटी बेची, मैंने पचास रुपये कमाए, ग्यारहवीं क्वांटिटी बेचकर मैंने पचपन रुपये कमाए, और ये इन जो एक्स्ट्रा जो यूनिट आपका डिफरेंस है ये आपका क्या कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो आपकी अतिरिक्त आय होती है ये आपका मार्जिनल रिवेन्यू कहलाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, to deal with which two type of environment, sorry question में बोला है कि to deal with which two major environment concern in India central pollution control board 1974। तो 1974 में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना की गई और किन दो मेजर पोल्यूशन की बोर्ड बात करता है या उसके सॉल्यूशन की बात करता है। तो एयर एंड वाटर जो पोल्यूशन है हमारा, उसकी बात 1974 के सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में बात की गई थी। ये हमारा एक बहुत बड़ा कंसर्न था और इसी को कंट्रोल करने के लिए एयर एंड पोल्यूशन जो बढ़ रहा था उसके लिए हमने सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की स्टैब्लिशमेंट की थी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, under which circumstance that marginal cost decrease. आपकी मार्जिनल कॉस्ट इनमें से किस ऑप्शन के अकॉर्डिंग घट सकती है? जब आपको इक्वल रिटर्न्स मिलते हैं तब घट सकती है, जब हमारे रिटर्न्स डिमिनिशिंग होते हैं तब हमारी मार्जिनल कॉस्ट घट सकती है। अब देखो, जब आपके इक्वल रिटर्न्स हो, मतलब जितना आपने लगाया उतना ही आपको मिल गया, तो आपकी मार्जिनल कॉस्ट भी हो सकती है इक्वल हो उस टाइम पे, तो यहाँ पर तो चांस नहीं है कि आपकी मार्जिनल कॉस्ट डिक्रीज करे। सेकंड ऑप्शन को पढ़ो, यहाँ पर आपके पहले ही रिटर्न क्या है, डिमिनिशिंग है। डिमिनिशिंग का मतलब कि आपको लगाना ज़्यादा पड़ रहा है, मान लो आपने पचास रुपये लगाए तब आपको बीस रुपये मिल रहे हैं, तो यहाँ पर तो आपकी रिटर्न जो है नेगेटिव में है या कम है, तो यहाँ पर तो आपकी मार्जिनल कॉस्ट क्या आएगी, ज़्यादा आएगी, तो ये भी रॉन्ग हो गया। यहाँ पर देखिए when there are increasing return, यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर क्या है कि आपने पचास रुपये लगाए और हो सकता है आपको अस्सी मिल रहे हैं, तो यहाँ पर आपकी इंक्रीजिंग रिटर्न है, इसका मतलब आपकी कॉस्ट कम आ रही होगी, हम बोल सकते हैं। तो यही एक ऐसा ऑप्शन है जहाँ पर आपकी जो कॉस्ट है वो कम हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड के साथ आप क्या करोगे, जाओगे, ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, India is developing economy, which of the following market is most commonly seen in India. जो है भारत एक विकासशील अर्थव्यवस्था है, आपको नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सी एक मार्केट ऐसा लगता है कि इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा देखी जाती है? तो आप देखोगे इंडिया के अंदर ओलिगोपोली मार्केट का जो स्ट्रक्चर है या ओलिगोपोली मार्केट काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलती है। जितने भी कार या बड़े-बड़े प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पर अल्पाधिकार धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है which statement is not correct, किसके बारे में? Marginal rate of substitution. Marginal rate of substitution के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? Due to increase of marginal rate MRS IC IC become concave towards the origin. यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि जब हमारी क्या होती है, एमआरएस डिक्रीज करती है, marginal rate of substitution decrease करने का मतलब है कि आपको मान लो पहले 10 यूनिट चाहिए थी, 10 से आपने यूनिट 11 कर ली, पहले जो आप सेक्रीफाइस कर रहे थे वो मान लो आप 5 यूनिट का सेक्रीफाइस कर रहे थे, अब आपका सेक्रीफाइस घट गया। तो आपने, आपको पता है कि जब आपका सेक्रीफाइस घट जाता है एडिशनल यूनिट के लिए, जब आपका सेक्रीफाइस घटता है तो उस टाइम आपका जो इंडिफरेंस कर्व बनता है या मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन होती है वो कैसी होती है आपकी, कन्वेक्स टू the origin होती है। लेकिन आप यहाँ पर देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, due to decrease in MRS, MRS को तो घटा रहे हैं वो कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन, कि एडिशनल हर एक एक्स के लिए आपको वाई की पहले से कम यूनिट्स को सेक्रीफाइस करना है, बट आपका आईसी कैसा बनेगा, कनकेव बनेगा। लेकिन आपको पता है कि आपका आईसी कैसा बनता है, आपका आईसी जब आपकी मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या होती है, डिक्रीजिंग होती है, तब आपका आईसी का कन्वेक्स टू the origin होता है, ना कि कनकेव टू द ओरिजिन। तो इसीलिए सेकंड ऑप्शन की तरफ हमें जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ये आपका राइट ऑप्शन नहीं है, यही आपसे क्वेश्चन में पूछा था, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन, ये भी आपको स्टेटमेंट वाला गिवन है कि आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। Generally the production possibility curve जो होता है कनकेव होता है ओरिजिन, आपको पता है प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व तो हमारा ऐसा ही होता है पीपीसी। रीजन बोल रहे हैं the reason for this is the law of increasing relative cost. ये हो सकता है क्योंकि आपको पता है यहाँ पर मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन क्या होती है आपकी, इंक्रीजिंग होती है, कि हर एक एडिशनल एक्स के लिए आपको वाई जो है वो पहले से ज़्यादा जो है वो क्या करनी पड़ती है, छोड़नी पड़ती है। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था कैसे वो चीज़ यहाँ पर है, तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, तो हम क्या बोलेंगे, both statement are correct and reason are the correct explanation of the statement. तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। आज हमने HTET का 2023 का जो क्वेश्चन पेपर है उसको अच्छे से सॉल्व कर लिया है। I hope so आपको समझ आया होगा।
अगर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन पेपर्स हैं, आप चाहते हैं कि हम सोल्व करें, तो आप मुझे मेरी ईमेल आईडी economicsbydd@gmail.com पर मेल कर सकते हैं। इस क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ मैंने ऑलरेडी Telegram channel economicsbydd पर प्रोवाइड करा दी है। आई होप सो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you so much for watching this.